दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा monsoon में Rose flower plant की केयर कैसे करेंगे, Rose flower plant की रूट ट्रीटमेंट कैसे करेंगे और Rose flower plant को अभी फर्टिलाइज़र क्या देना है और क्या नहीं देना है, सब कुछ एक ही वीडियो में मैं आप लोगों को शेयर करूंगा। अगर आपके पास सिंडर मीडिया में Rose flower plant है तो आप लोगों को इस वीडियो देख लेना चाहिए और पेशेंस रख के पूरा देखना चाहिए, ताकि monsoon में आपकी फ्लावर प्लांट बहुत ही अच्छा से ग्रो करे और फास्ट ग्रोइंग हो, बहुत ही ज़्यादा फास्ट ग्रो करे और आपकी फ्लावर प्लांट हेल्दी भी रहे। मेरे पास जो Rose flower plant है, ये Rose flower plant एक सिंडर मीडिया में 12 इंच की एक पॉट में लगा हुआ है। लास्ट टाइम बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर रहने के कारण फ्लावर प्लांट की ग्रोथ बिल्कुल रुक चुके थे। कुछ समय मैंने फर्टिलाइज़र नहीं दिया था, कोई भी इंसेक्टिसाइड फंजीसाइड यूज नहीं किया था, सिर्फ पानी देते थे। इसके बाद भी बहुत पत्ते खराब हो गए थे, पत्ते झड़ गए थे, बहुत कुछ हुआ है। लेकिन अभी फाइनली 2 से 3 बार बारिश हुआ है। It means अभी रेनी सीजन आ चुके हैं ऑलमोस्ट और अभी क्लाउडी वेदर है। एक दिन पहले ही रात में बारिश भी हुआ है, तो अभी आप कह सकते हो क्लाइमेट काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल है। और एक दो बार बारिश से ही देखिए Rose flower plant की जो ग्रोथ है, ग्रोथ रीस्टार्ट हो चुके हैं और हमने फर्टिलाइज़र भी स्टार्ट कर दिए हैं। सब कुछ बताएंगे आप लोगों को कि Green Garden अपने Rose flower plant में फर्टिलाइज़र क्या देते हैं। ये देखिए न्यू न्यू जो ब्रांचेस आ रहा है, न्यू न्यू फुटा हुआ आ रहा है, ये देखिए न्यू न्यू पत्ते आ रहा है, बहुत ही अच्छा से आ रहा है और शानदार ग्रोथ है। ये फ्लावर प्लांट को देखने के बाद आपके मन में एक क्वेश्चन जरूर आया होगा कि ये फ्लावर प्लांट तो बहुत ज़्यादा बुशी है, देखने में बहुत शानदार है, तो इसका आईडी क्या है। इसमें अभी एक फ्लावर खिले हैं, देखिए मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये फ्लावर ऐसे खिलते हैं, ये फॉलियंथा वैरायटी की है, इसका आईडी है मेर्जोरी फेयर। ये एक ऐसा Rose flower plant है, कभी भी अगर एग्जीबिशन में जाते हैं तो ये प्राइज लेकर ही आता है। एक ऐसा क्वालिटी की प्लांट है मेर्जोरी फेयर, ह्यूज क्वांटिटी में ब्लूमिंग करते हैं प्लांट। कभी-कभी आप अगर बहुत अच्छा से केयर कर लेते हो, 5 से 6 फीट 7 फीट तक लंबा होता है, मैंने देखा है। लेकिन रेयरेस्ट होता है, मैंने रेयरेस्ट देखा है ऐसा। बाकी 3 से 3.5 फीट हाइट मैंने प्लांट देखा, बहुत ज़्यादा बुशी है। मेरे फ्लावर प्लांट अभी उतना ज़्यादा बुशी नहीं है, लेकिन इसके बाद भी काफ़ी बुशी है। और एक साथ एट ए टाइम 500 से ऊपर फ्लावर खिलते हैं ये flower plant में। आगे चल के ये flower plant में और दिखाऊंगा आप लोगों को और इसका जो परफॉर्मेंस होगा आगे मैं आप लोगों को और भी शेयर करूंगा। अभी देखिए न्यू न्यू जो टिप्स आएंगे, न्यू न्यू टिप्स को आपको प्रोटेक्ट जरूर करना है। न्यू न्यू टिप्स में फ्लावर भी लगेंगे, बर्ड्स आएंगे, नए नए पत्ते होंगे, तो इसमें बहुत सारे बीमारी अभी लगने वाले हैं। जैसे कि सबसे पहले थ्रिप्स कंटिन्यू लगते हैं और साल भर लगते हैं। थ्रिप्स की अटैक को रोकने के लिए हमको क्या करना है, हमको सबसे पहले इमिडाक्लोप्रिड, आप अगर कॉन्फिडर यूज करेंगे तो कॉन्फिडर लीजिए, वन एम एल एक लीटर पानी में मिला के आपको स्प्रे करना है हफ्ते में एक बार। किस टाइम स्प्रे करेंगे? मॉर्निंग में स्प्रे करें, अभी बरसात की टाइम है, शाम को कोई भी फलियर स्प्रे ना करे, मॉर्निंग आवर में करें। क्लाउडी होंगे तो आप दिन में करें, दस बजे करें तब भी चलेगा अगर Sunlight नहीं होगा तो। लेकिन रात में बारिश होने के बाद देखिए पत्ते गीली है, तो ये गीली पत्ते होंगे तो इसके ऊपर आप कोई भी फलियर स्प्रे करेंगे तो आपको सही रिजल्ट नहीं मिलेगा। मिलेगा रिजल्ट फिफ्टी परसेंट मिलेगा, इससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। इसलिए कोशिश करें जिस टाइम पत्ते गीली ना हो, पत्ते के ऊपर पानी ना हो, उस टाइम आप फलियर स्प्रे करें। सेकंड, फंजीसाइड हर दस दिन में एक बार आपको जरूर स्प्रे करना है। आप Amistar top one M L एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें, और नहीं तो रिडोमिल गोल्ड दो ग्राम एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें। मैं एजोजोल यूज करता हूँ, एमिस्टार टॉप का कॉम्बिनेशन। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कॉन्टैक्ट नंबर है, आप लोग वहाँ से परचेस कर सकते हो, लिंक है वहाँ से परचेस कर सकते हो, चेक कर लीजिएगा। एजोजोल वन एम एल एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें, डेफिनेटली अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इस टाइम पीजीआर की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। पीजीआर आप देंगे तो आपकी flower plant की ग्रोथ फास्ट होगा। पीजीआर में मैं यूज करता हूँ सुपर सोनाटा वन एम एल एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करते हैं, और साथ में मीराकुलन अगले हफ्ता वन एम एल एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करते हैं। It means एक हफ्ता की गैप देके दोनों को हम स्प्रे करते हैं। एक तारीख को मीराकुलन तो सात तारीख को सुपर सोनाटा, ऐसे करके डोज वन एम एल एक लीटर पानी में मिलाए। एक स्प्रेडर, सिलिकॉन बेस्ड स्प्रेडर, जिसको स्टिकर भी आप लोग बोलते हो, कुछ भी बोल सकते हो, स्टिकर या स्प्रेडर आप जरूर ऐड करें, जिसका डोज होगा zero point five M L पर लीटर वाटर। लेकिन आप अगर पंद्रह लीटर की टैंक में मिलाएंगे तो काइंडली आप पाँच एम एल से ज़्यादा ना लें। इसके साथ साथ आपको बहुत ज़्यादा अभी ध्यान रखना है, Rose flower plant में अभी ब्लैक स्पॉट बहुत ज़्यादा लगने वाले हैं। ब्लैक स्पॉट अगर लगेंगे तो ध्यान रखिएगा, आपके जो भी फ्लावर प्लांट की पत्ते में ब्लैक स्पॉट देखने को आएगा, स्क्रीन के ऊपर आप लोग देख पा रहे हैं ब्लैक स्पॉट किस टाइप के होते हैं। आप हो सके तो पत्ते को रिमूव कर दीजिए, बहुत दूर फेंक दीजिए और इसके ऊपर बहुत ही एक अच्छा क्वालिटी की फंजीसाइड स्प्रे करें। आप ब्लैक स्पॉट अगर ब्लाइटॉक्स यूज करेंगे तब भी बहुत जल्दी सॉल्व हो जाते हैं, लेकिन दूसरे पेड़ों से थोड़ा सा दूर रखने की कोशिश करेंगे, नहीं तो ये बीमारी ब्लैक स्पॉट एक फंगस की बीमारी है, बहुत जल्दी फैलते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। अभी अगर डाईबैक होगा तो डाईबैक को कट करें, फंजीसाइड की पेस्ट लगाएं। ये सब छोटे-छोटे काम आपको देखना है। आपके पास सिंडर मीडिया होने के बाद भी ये जो मैंने बताया ये सब सिंडर और सॉइल दोनों में ही एप्लीकेबल है, दोनों में ही सेम तरीके से आप कर सकते हैं। सिंडर मीडिया में प्लांट है, इसके बाद भी डाईबैक हो रहा है, मतलब आपके प्लांट की रूट बाउंड हो चुके हैं, पॉट की ड्रेनेज होल प्रॉपर नहीं है, थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा। इसके बाद भी एक डाईबैक होता है तो आप क्या करेंगे, कुछ ट्राइकोडर्मा लीजिए 10 ग्राम और पॉट में डाल दीजिए, हल्का सा पानी डाल दीजिए, चलेगा। आपकी फ्लावर प्लांट में जो भी डाईबैक आता है धीरे धीरे करके वो क्योर होना स्टार्ट हो जाएगा। जिस टाइम ट्राइकोडर्मा यूज करेंगे 4 से 5 दिन के आगे और पीछे, मतलब पहले और बाद में आप कोई भी केमिकल फंजीसाइड सिर्फ यूज ना करें, बाकी सब चीज़ यूज कर सकते हो। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट इस टाइम मस्ट, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट आप अगर स्प्रे नहीं करेंगे तब अभी आपके फ्लावर प्लांट में लीफ क्लोजेज हो सकते हैं, ध्यान रखें। हम जब भी न्यूट्रिशन देते हैं और बारिश होता है और क्या होते हैं, वॉश हो जाते हैं, तो इसलिए हमको मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट बहुत ज़्यादा देना पड़ेगा। हफ्ते में एक बार, ज़्यादा मीन्स ओवरडोज नहीं देंगे, हफ्ते में एक बार एक अच्छा मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट जैसे कि रेक्सोलिन सीएक्स के अगर होगा 1 ग्राम 1 लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें। अगर एम्पॉक्सिलिन कम्बी टू होगा 2 ग्राम पर लीटर वाटर, अगर उत्कर्ष कंपनी की कम्बी टू होगा 2 ग्राम पर लीटर वाटर, तीनों में से कोई भी लीजिए। और मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ फर्टिलाइजरों की लिस्ट मैंने दे दिए है, लिंक दे दिए है और मोबाइल नंबर प्रोवाइड कर दिए है, वहाँ पर जाके आप लोग परचेस कर सकते हो। यही कुछ टिप्स और जो फर्टिलाइज़र मैं शेयर करूँगा, ये फर्टिलाइज़र आप लोग बहुत ध्यान से देखिए, ये फर्टिलाइज़र आप लोग दीजिए। और इसके बाद मैं इसका जो रूट ट्रीटमेंट होगा, रूट ट्रीटमेंट के बारे में आप लोगों को बताऊंगा। इसके साथ साथ और एक बात कहना चाहूँगा दोस्तों, अभी आपके Rose flower plant में स्केल की बीमारी लग सकते हैं, ध्यान रखिए। स्केल एक ऐसा बीमारी होते हैं, इससे छुटकारा पाना बहुत मुश्किल होता है और आपको समझने में काफ़ी देर हो जाते हैं।
स्क्रीन के ऊपर कुछ स्केल की बीमारी मैंने दिखाया है, ये सब बहुत अच्छा से देखिए। देखने के बाद आइडेंटिफाई कर लीजिए आपकी फ्लावर प्लांट में अगर स्केल की बीमारी लगा है तो आप ट्रीटमेंट कैसे करेंगे। इसका ट्रीटमेंट कर पाना बहुत ही टफ काम होता है। आप इसके लिए लीजिए मेलाथियन दो एम एल एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें, कंटिन्यू करेंगे पाँच दिन अंतर से एक बार दो एम एल एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें, तब जाके आपकी फ्लावर प्लांट से स्केल की बीमारी जा सकते हैं। अगर आपके पास मेलाथियन नहीं है, मेलाथियन नहीं मिल पा रहा है, तो दो मेडिसिन मैं और बता रहा हूँ। ओशिन स्क्रीन के ऊपर देख रहा है और एक है टोकन। ये दोनों ही एक ही कॉम्बिनेशन की है, दोनों में से कोई भी एक मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स देख लीजिएगा, मैंने वहाँ पर आप लोगों को पूरी व्यवस्था कर दी है। ओशिन और नहीं तो टोकन, ये दोनों में से कोई भी एक मिल जाएंगे। इसका डोज तो होता है वैसे 0.6 ग्राम, ये ग्रानुल्स फॉर्म में आते हैं, 0.6 ग्राम पर लीटर वाटर, लेकिन आप थोड़ा सा डोज बढ़ा के देंगे, वन ग्राम एक लीटर पानी में मिला के आप स्प्रे करेंगे, आपको डेफिनेटली अच्छा रिजल्ट मिलेगा। लेकिन इसके साथ आपके पास जो नीम ऑयल है, नीम ऑयल पाँच एम एल मिलाएंगे एक लीटर पानी में, उसी पानी में एक ग्राम ओशिन या टोकन मिला के एक स्प्रेडर मिलाएंगे 0.5 एम एल, बहुत ही अच्छा से शेक करेंगे। इसके बाद स्प्रे करें पाँच दिन अंतर से, चार बार स्प्रे करेंगे पाँच पाँच दिन अंतर से, आपकी फ्लावर प्लांट से जितने भी स्केल की बीमारी है सब रिमूव हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलिए अब मैं फर्टिलाइजर दे देता हूँ। फर्टिलाइजर में Green Garden हमेशा यूज करते हैं। Green Garden की special rose mix fertilizer NPK one S two two S two two, ये फर्टिलाइजर हम देंगे। ये फर्टिलाइजर हम कितनी क्वांटिटी में देंगे, ये देखिए मेरे पास जो स्पून है ये है वन ग्राम की स्पून, इसकी एक स्पून लेंगे यानी कि एक ग्राम। देखिए ये जो मीडिया है, मीडिया अभी मॉइस्ट है, मॉइस्ट मतलब रात में बारिश हुआ है तो अभी हमको पानी देने की जरूरत नहीं है, और नहीं तो फर्टिलाइजर हम कैसे देते, जैसे कि पहले हम पानी डाल देते इसमें एक लीटर डेढ़ लीटर जितना भी पानी की जरूरत है उतना पानी हम डाल देते। डालने के बाद ये जो फर्टिलाइजर है ये फर्टिलाइजर हम बिखेर देते। रात में बारिश हुआ है, क्लाउडी है, क्लाइमेट अच्छा है, फेवरेबल है, टेम्परेचर कम है, तो अभी हम इसमें पानी नहीं देंगे। क्या करेंगे, फर्टिलाइजर दे देंगे। ये देखिए ये फर्टिलाइजर हमने एक ग्राम लिए है। एक ग्राम लेने के बाद हम ये फर्टिलाइजर ऐसे करके सॉइल मीडिया के ऊपर जो सिंडर है, सिंडर के ऊपर बिखेर देंगे। आपके प्लांट अगर सॉइल में है तो आप सॉइल में दीजिए और ऐसे बिखेर दीजिए। ये हमने बिखेर दिए हैं।
बिखेरने के बाद फ्लावर प्लांट को नहलाना है, सवारिंग करना है। आप बोलेंगे जी मेरे फ्लावर प्लांट की पत्ते अभी गीली है, इसके बाद भी हल्का सा सवारिंग करें। क्यों करेंगे? ये जो हमने फर्टिलाइजर दिए है ये फर्टिलाइजर थोड़े से गीली होना चाहिए। गीली होंगे तो धीरे धीरे करके रूट तक पहुंचेगा और हमारे फ्लावर प्लांट लेना स्टार्ट कर देगा। चलिए मैं पहले थोड़ा सा सवारिंग कर देता हूँ। सवारिंग करने के लिए हमने क्या किए हैं, ये देखिए पंप में मैंने कुछ पानी भर लिया और इसको स्टार्ट कर दिए है। कुछ पानी की बौछार हम यहाँ पर मार देंगे जहाँ पर फर्टिलाइजर दिए हैं, ये गीली हो चुके हैं। इसके बाद ऊपर से हमको ऐसे करके सवारिंग कर देना है। ओवर वाटरिंग हम नहीं करेंगे, बरसात के टाइम भी ओवर वाटरिंग नहीं करेंगे, सिंडर मीडिया में भी ओवर वाटरिंग नहीं करेंगे। ये देखिए ये हमने सवारिंग कर दिए हैं, सवारिंग हो चुके हैं। बस इससे ज़्यादा सवारिंग की ज़रूरत नहीं है। आप जो फर्टिलाइजर हमने दिए हैं ये फर्टिलाइजर मिलना स्टार्ट हो जाएगा प्लांट को। अब मैं आप लोगों को बताएंगे कि हम रूट ट्रीटमेंट कैसे करेंगे। रूट ट्रीटमेंट के लिए आपको क्या-क्या करना है। रूट ट्रीटमेंट के लिए आप लोग पूरे बारिश के टाइम में एक बार ओनली फॉर ट्राइकोडर्मा दो चम्मच यानी कि 10 ग्राम क्वांटिटी में ट्राइकोडर्मा दे सकते हो, चाहे सॉइल मीडिया हो चाहे सिंडर मीडिया हो। आप इसके ऊपर से बिखेर दीजिए और इसके बाद पानी डाल दीजिए। एक नंबर। सेकेंड वन, हफ्ते में एक बार रूट ट्रीटमेंट हम देंगे ताकि अभी रूट बरसात की पानी में बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, इसके बाद भी हम उसको हेल्दी रखने के लिए और भी कोशिश करेंगे। क्या कोशिश करेंगे? आपके पास एनपीके बारह इकसठ जीरो, ये देखिए एनपीके बारह इकसठ जीरो और नहीं तो एनपीके तेरह चालीस तेरह, ये दोनों में से कोई भी एक फर्टिलाइजर होना चाहिए। अभी हमने फर्टिलाइजर तो दे दिए हैं तो अभी तो हम बारह इकसठ जीरो नहीं देंगे, लेकिन एक दिन बाद ही हम बारह इकसठ जीरो एक ग्राम ऐसे करके पहले पानी डाल देंगे, इसके बाद सॉइल के ऊपर बिखेर के इसके बाद फिर से नहला देंगे, तब भी चलेगा। आप एनपीके बारह इकसठ जीरो हफ्ते में एक बार और नहीं तो एनपीके तेरह चालीस तेरह, दोनों में से कोई भी एक हफ्ते में एक बार, हफ्ते में एक बार ह्यूमिक एसिड ह्यूमिनोज लीजिए आप लोग उत्कर्ष कंपनी की। इसको क्या करेंगे, एक ग्राम क्वांटिटी में, देखिए एक ग्राम है, एक ग्राम क्वांटिटी में एक लीटर पानी में मिलाएंगे। मिलाने के बाद हम वो जो पानी है वो पानी एक पॉट में डालेंगे। जितना रिक्वायर होगा, एक लीटर की पूरा जरूरत पड़ेगा तो आप एक लीटर पूरा देंगे, आधा लीटर की रिक्वायर है तो आधा लीटर देंगे, अगर ढाई सौ एम एल के रिक्वायर है तो ढाई सौ एम एल दीजिए, लेकिन डोज होगा वन ग्राम एक लीटर पानी में।
ये दोनों आपको हफ्ते में एक बार करना है। सिंडर मीडिया में फर्टिलाइजर थोड़ा सा ज़्यादा देना पड़ता है, इट मीन्स डेली देना पड़ता है। तो दो दिन तो हमने दे दिए हो तो एन पी के बारह इकसठ जीरो और नहीं तो तेरह चालीस तेरह, ये दोनों में से एक, एक दिन ह्यूमिक एसिड, ये दो चले गए। बाकी जो दिन बचेंगे उसमें से आप हो सकते हैं तो डेली दीजिए मिक्स फर्टिलाइजर। आपके पास मिक्स फर्टिलाइजर होगा, Green Garden की स्पेशल रोज मिक्स फर्टिलाइजर होगा, ये मिक्स फर्टिलाइजर यूज करें। एक ग्राम करके, छोटे प्लांट होगा तो कम यूज करें, आधा ग्राम यूज करें, बड़े प्लांट होगा तो एक ग्राम यूज करें। और ज़्यादा बारिश होगा और ज़्यादा टेम्परेचर कम हो जाएंगे तो डेढ़ ग्राम से लेके दो ग्राम तक आप यूज कर सकते हो। समय आने पर मैं आप लोगों को अपडेट दे दूंगा। ऐसे करके आप आपकी Rose flower plant की केयर करेंगे तब आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों कोई भी क्वेरी है आप लोग कमेंट्स बॉक्स में जाकर जरूर कमेंट्स कीजिएगा, आप लोग को पूरा कमेंट्स की आंसरिंग किया जाएगा। उम्मीद करूंगा दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching.